नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, हमारी series chart of the week के लिए आज हम फिर से आपके लिए एक और शानदार वीडियो लेके आए हैं। आज के इस वीडियो के अंदर हम जिस stock के बारे में बात करेंगे वो भारत में आने वाले 5G का सबसे ज़्यादा फायदा हो सकता है इस stock को। अभी भारत के अंदर 5G आना स्टार्ट हो रहा है और ये जो stock है ये नॉर्मली केबल बनाने का काम करता है और इसका नाम है स्टरलाइट टेक्नोलॉजी। तो अगर 5G आता है तो सबसे ज़्यादा फायदा मुझे ऐसा लग रहा है इस stock में हो सकता है। और ये जो स्टरलाइट टेक्नोलॉजी है इसने पहले भी बहुत अच्छे खासे पैसे बना के दिए हैं और अब इसके अंदर एक रिवर्सल पैटर्न बना है और उसका ब्रेकआउट हो चुका है। तो दोस्तों, अगर आप नए हैं, चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे फ्री TELEGRAM CHANNEL के साथ ज्वाइन होना चाहते हैं तो TELEGRAM CHANNEL का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां जाके आप ज्वाइन हो लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना दोस्तों, और कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट्स कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, chart पे चलते हैं और देखते हैं स्टरलाइट टेक्नोलॉजी के chart. तो दोस्तों, पहले कंपनी का नाम हम कंफर्म कर लेते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो stock को ढूंढने में। तो कंपनी का जो नाम है वो है स्टरलाइट टेक्नोलॉजी और ये केबल बनाने का काम करती है। और बीएसई पे कोड है इसका 532, 374 बीएसई पे कोड है और एनएसई पे कोड है STL टेक स्टरलाइट टेक्नोलॉजी, ये आपका एनएसई पे कोड है। ये हम इसलिए बता रहे हैं ताकि आपको अगर ये stock ढूंढना है, आपको इसके फंडामेंटल या chart देखने हैं तो stock को ढूंढने में दिक्कत ना आए। तो एनएसई बीएसई के कोड हो गए दोनों और कंपनी का नाम है स्टरलाइट टेक्नोलॉजी। तो दोस्तों, अब हम आ चुके हैं स्टरलाइट टेक्नोलॉजी के chart पे। अगर chart पे देखें तो यहाँ पे हमारे इसने डबल टॉप बनाया था और 420 का डबल टॉप बनाने के बाद में कोविड के दौरान ये चालीस रुपए पे आ गया था। इसके दौरान इसमें अब जो पैटर्न बना है उसको बोलते हैं हम इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर। देखिए यहाँ पे जो ब्लू कलर की लाइन नजर आ रही है आपको, ये वाली, ये वाली हमारी नेकलाइन हो चुकी है और इसके बाद में ये हमारा एक शोल्डर ये हो गया, इसके बाद ये हेड हो गया हमारा और उसके बाद में एक शोल्डर हमारा ये बन गया। इस तरह से स्टरलाइट टेक्नोलॉजी के अंदर जो chart पैटर्न बना है वो inverted head and shoulder pattern बना है। और इसने यहाँ पे अगर हम chart को देखिए थोड़ा बड़ा करके देखेंगे तो आपको एक ब्रेकआउट भी नजर आएगा। हमारा यहाँ पे ब्रेकआउट हो चुका है इस पैटर्न का। ब्रेकआउट होने के बाद में फिर से stock इसी लेवल को टेस्ट कर चुका है और यहाँ पे पिछले वीक एक लॉन्ग बुलिश कैंडल इसके अंदर बनी है। अब अगर आप इसके अंदर एंट्री करना चाहते हैं तो एक अच्छे लेवल पे है और जो स्टॉप लॉस निकल के आ रहा है वो हमारा लगभग एक सौ सत्तर रुपए का आपको स्टॉप लॉस रखना होगा। आप इसके अंदर दो तरह से स्टॉप लॉस रख सकते हैं। पहली बात तो दोस्तों, आपकी जो समय अवधि है ना वो आपको तय करनी है कि इसके लिए आपको लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना है, ठीक है, क्योंकि जो 5G का जो आने वाला है नेटवर्क उसका सबसे ज्यादा फायदा इसी को हो सकता है। साथ में एक शॉर्ट टर्म का स्टॉप लॉस भी बताएंगे आपको, तो उससे पहले कुछ हम इसकी और एनालिसिस कर लेते हैं।
तो दोस्तों अब बात करें हम इसके रेजिस्टेंस की, जो सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस इसका है वो हमारा 208 के लेवल के पास में ही है, ठीक है। और इस वीक की जो क्लोजिंग है वो भी हमारी लगभग 208 रुपए के पास में हुई है। जरा अगर हम इस रेजिस्टेंस को देखें तो stock लगातार 6 से 7 वीक हमारा लगातार यहीं पे इसी का सपोर्ट लिया। इसके बाद देखें ये सपोर्ट ये रहा। अब सपोर्ट ब्रेक होने के बाद में हमारा stock अब इसी का रेजिस्टेंस ले रहा है। तो जैसे ही 810 का लेवल समझ लें आप राउंड फिगर में, 810 के लेवल के ब्रेकआउट के बाद में जो अगला लेवल निकल के आ रहा है इसके लिए वो हमारा जो आपको पिंक कलर की लाइन नजर आ रही है ये वाला रेजिस्टेंस, और ये वाला जो रेजिस्टेंस है ये लगभग 280 रुपए के पास में है। और अगर ये वाला भी हमारा ब्रेकआउट हो जाता है तो इसका जो टारगेट निकल के आएगा, जो इसका ऑल टाइम हाई है 400 रुपए के आसपास का। तो बहुत अच्छा पैटर्न है, रेजिस्टेंस के जो लेवल है वो भी ज्यादा दूर है। तो 208 के बाद सीधा टारगेट इसका 280 रुपए का रहेगा। अगर हम सपोर्ट की बात करें तो इसके लिए जो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो इस समय 170 रुपए का निकल के आ रहा है और यही आपका इसके अंदर स्टॉप लॉस रहेगा। अगर इस लेवल को देखें तो देखिए हमारा यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लिया, इसके बाद इसी लेवल का ये सपोर्ट रहा, फिर से रेजिस्टेंस रहा, लगातार ये रेजिस्टेंस इसी लेवल का ये रहा, इसके बाद इसने जैसे रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ है हमारा सपोर्ट बन गया। तो आपका स्टॉप लॉस 170 रुपए का, यही लेवल इसके लिए तगड़ा सपोर्ट का काम करेगा। अब दोस्तों मूविंग एवरेज के हिसाब से देखें तो जो 200 वीक का जो मूविंग एवरेज है वो इसके लिए भी सपोर्ट व रेजिस्टेंस का काम करता है। जरा आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे इसके लिए ये सपोर्ट का काम किया है। अब जैसे इसने इसको ब्रेक किया है तो आप देखें अब ये इसके लिए यहाँ पे ये रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। ये कंटिन्यू आप देखें ये रेजिस्टेंस लिया, अब जैसे रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ अब हमारा जो 200 वीक का मूविंग एवरेज है वो इसके लिए सपोर्ट का काम करेगा। और जो 200 वीक का मूविंग एवरेज जो निकल के आ रहा है वो हमारा एक सौ अड़सठ रुपए का निकल के आ रहा है 200 वीक का मूविंग एवरेज। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा स्टरलाइट टेक्नोलॉजी के लिए एक सौ सत्तर रुपए का सपोर्ट का लेवल है और साथ में एक सोने के पे सुहागा ये हो गया कि यहीं पे हमारा 200 वीक का मूविंग एवरेज है। तो यहाँ पे आके आपको एक इसके लिए एक हर्डल साबित होगा और जहाँ तक मुझे उम्मीद है कि ये लेवल टूटने वाला नहीं है। साथ में दोस्तों अगर हम स्टरलाइट टेक्नोलॉजी का लॉन्ग टर्म का chart देखें, ठीक है, तो देखेंगे आपको ये राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनाता हुआ काम करता है और साथ में पिछले जो हाई था उसको काटने के बाद एक नया हाई बनाता है। जरा आप इसके शुरू से देखें, आप देखें तो देखिए एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न हमारा ये रहा।
इसके बाद अगला राउंडिंग बॉटम ये रहा, जो अगला हाई बनता है वो पिछले हाई से ऊपर बना रहा है। अगला राउंडिंग बॉटम ये रहा। इसके बाद देखें तो एक राउंडिंग बॉटम हमारा ये रहा और अगला राउंडिंग बॉटम पैटर्न हमारा ये बना। तो इस हिसाब से देखें तो जहां तक मुझे लग रहा है कि हमारा स्टरलाइट टेक्नोलॉजी के अंदर ये फिर से एक जो राउंडिंग बॉटम पैटर्न जिस तरह से ये बनाते हुए चल रहा है, एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न हमारा ये बनता हुआ नजर आ रहा है हमें। एक मिनट थोड़ा इसको सही कर दें। यहाँ पे ये हमारा एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न कुछ इस तरह से इसके अंदर बनेगा, ये वाला। और आपने देखा कि राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनने के दौरान जो पिछला हाई था उसके हाई को क्रॉस करने के बाद नया हाई बनाता है। ठीक है, देखिए इससे पहले का राउंडिंग बॉटम लगभग 150 के आसपास रेजिस्टेंस था, जैसे ही रेजिस्टेंस क्रॉस हुआ इसने नया हाई बनाया। और एक राउंडिंग बॉटम हमारा ये रहा, इसका रेजिस्टेंस का लेवल था हमारा एक सौ सत्तर रुपये का, 117 काटा तो 150 का इसने नया हाई बनाया। तो इस तरह से स्टरलाइट टेक्नोलॉजी का अगर हम लॉन्ग टर्म का chart देखें तो ये राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनाते हुए चल रहा है। और इस समय भी ये हमारा कुछ rounding bottom pattern long term का, देखिए शॉर्ट टर्म में देखें, मिड टर्म में देखें तो हमें इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनाए। अगर हम लॉन्ग टर्म का देखें तो हमें ये कुछ ऐसे राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनेगा जैसे अभी तक ये stock बनाते हुए आया है। तो दोस्तों एक स्टॉप लॉस तो मैंने आपको पहले एक सौ सत्तर रुपए का बताया था। अगर आप मिड शॉर्ट टर्म के हैं, अगर लंबी अवधि के लिए तो एक सौ सत्तर रुपए का, अगर आप ट्रेडिंग करने का इरादा है आपका तो स्टॉप लॉस आप देख सकते हैं ये जो ट्रेंड लाइन नजर आ रही है, जैसे स्विंग ट्रेडिंग के लिए आप अगर स्टरलाइट को खरीदते हैं तो आपको ये जो ट्रेंड लाइन नजर आ रही है इसका आपको स्टॉप लॉस रखना होगा। ये ट्रेंड लाइन इसके लिए फिलहाल सपोर्ट का काम कर रही है, आप देख सकते हैं, और यहीं से हमारा stock बाउंस बैक हुआ था। तो जैसे जैसे ट्रेंड लाइन ऊपर की तरफ जाएगी आप अपना स्टॉप लॉस इसी का रखते जाएंगे। इसके नीचे एक जैसे कंफर्मेशन कैंडल क्लोज हो जाए आपको स्टरलाइट से बाहर निकल जाना है। आप अगर देखें यहाँ पे तो एक भी कैंडल इस कैंडल के नीचे क्लोज नहीं हुई है, सिर्फ विक बनाई है और यहीं से ये वापस ऊपर की तरफ निकल गई है। ठीक है, तो दोस्तों इस सप्ताह का हमारा chart of the week है स्टरलाइट टेक्नोलॉजी। अगर पसंद आए वीडियो तो लाइक करना, शेयर करना और कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट्स कर सकते हैं। बाकी आप सभी का हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।